Good morning dear students, dear friends और डियर कलीग्स। ये वीडियो मैंने स्टूडेंट्स, फ्रेंड्स और कलीग्स सभी के लिए बनाया है। देखो, जो आज का वीडियो है बच्चों, दोस्तों, साथियों, ये एक वो वीडियो है उस टॉपिक पे जो बहुत ही आउटडेटेड टॉपिक है, जिसका बहुत ज़्यादा आपकी ज़िंदगी में, आपके एग्जाम्स में, 12th level तक के में महत्व नहीं होता, मतलब डायरेक्टली महत्व नहीं होता, और होता है तो वो कम होता है और ज़्यादातर चीज़ें रटा दी जाती है। लेकिन मेरा ये मानना है कि चीज़ें समझनी चाहिए, चाहे वो फिर एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पोर्टेंट हो या ना हो। कुछ एक चीज़ें ऐसी होती है कि बहुत ज़रूरी होती है समझनी। तो बच्चों, आज का जो टॉपिक है वो हम लेके आए logarithm का। 12th class के बच्चे काफ़ी दिनों से कह रहे थे सर लॉग समझ नहीं आ रहा है, प्रॉब्लम्स है, यहाँ बताओ थोड़ा। तो मैंने ये कह रखा था जैसे ही मुझे टाइम मिलेगा मैं आपको logarithm पे एक बहुत ही अच्छी सी वीडियो, मुझे नहीं लगता इससे अच्छा logarithm का वीडियो आपको YouTube पे कहीं मिलने वाला है। एक बार इस वीडियो को देखना, फिर YouTube पे जो अवेलेबल वीडियो उनको देख लेना। हो सकता है उनको लाखों व्यूज़ हो, करोड़ों व्यूज़ हो, लेकिन मैं इतने कॉन्फिडेंस से आपको कह सकता हूँ कि इससे अच्छा logarithm वहाँ आपको नहीं पढ़ाया गया होगा। तो इसके पीछे कुछ ना कुछ तो रीजन होगा अगर मैं ये कह रहा हूँ तो, और आपको समझ में भी आ जाएगा। ये वीडियो 15 मिनट 20 मिनट जितना भी होगा आपको देखना है। और मैं चाहता हूँ जो जो देख रहे हैं, अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो ये दरअसल मैंने एक मिसलेनियस टॉपिक्स की एक सीरीज शुरू कर रहा हूँ, जैसे ज्ञानवाणी हमने शुरू कर रखी है। जैसे जैसे आपका रिस्पॉन्स अच्छा आएगा, मैं मिसलेनियस टॉपिक्स बहुत सारे हैं, यूनिट कन्वर्जन हुआ, फंडामेंटल क्वांटिटीज हुई, बहुत सारी चीज़ें हैं जो हमें आनी चाहिए, जो एटलीस्ट हमारा कॉन्फिडेंस बूस्टअप करती है। अगर आए तो, नहीं आए तो हम उससे डरते रहते हैं कि यार पता नहीं, जैसे ट्रेन में टिकट ना ले रखी हो तो डरते रहते हैं इंसान, कब टीटी, हर चाय वाला भी टीटी लगने लगता है। ऐसे हर क्वेश्चन में ऐसे लोग की तरफ देखते हैं कि पता नहीं क्या आ गया। तो आज एक तो आपको वो डर खत्म हो जाएगा। तो बच्चों शुरू करते हैं। मेरा नाम है मनीष कुमार, पढ़ा रहा हूँ आपको केमिस्ट्री, लेकिन ये टॉपिक मैथ्स का है क्योंकि केमिस्ट्री में भी काम आता है तो हम केमिस्ट्री में पढ़ेंगे। तो आप सभी का स्वागत हमारे चैनल Inception-Ek Aarambh में। एक महीना पूरा होने वाला है। आज हमारा चैनल में जो पहली वीडियो डाली थी उस वीडियो से एक महीना कल हो जाएगा, 3-4 तारीख को। हमने 4 तारीख को, 4 अप्रैल को पहली वीडियो अपनी डाली थी और आज 4 मई हो जाएगी। तो ये आपके लिए एक महीने के बाद आने वाला एक मिसलेनियस टॉपिक की सीरीज आपके लिए एक सौगात है हमारी तरफ से कि ये आपको बीच बीच में हर संडे को ये मिला करेगी। तो बच्चों शुरू करते हैं आज का चैप्टर हमारा, आज का लेक्चर हमारा। तो आज का लेक्चर है हमारा logarithm. नाम क्या है? मिसलेनियस। मिसलेनियस क्यों? क्योंकि ये बहुत ही मिसलेनियस है, इसको ना टीचर्स पढ़ाते हैं स्कूल में, ना बच्चे पढ़ते हैं, और ना ही सब इसको इग्नोर करते हैं, लेकिन बहुत अच्छी चीज़ है, बहुत आनी चाहिए आपको। अगर आपको आगे बढ़ना है एजुकेशन में तो ये चीज़ें आपको पता होना चाहिए। तो उसी से शुरू करते हैं। देखो होता क्या है logarithm, इसकी जो डेवलपमेंट हुई थी 17th century में हुई थी। एक स्कॉटलैंड के स्कॉटिश मैथमेटिशियन थे, एक मैथमेटिशियन थे और नाम था जॉन नेपियर। आप सुनोगे अगर नेपियर थ्योरम होती है मैथ्स में, अगर आप आगे पढ़ोगे तो ग्रेजुएशन लेवल पे इनके काफ़ी सारे वो हैं, आते हैं इनके काम जो वर्क इन्होंने किया मैथ्स के लिए। तो इन्होंने इसकी डिस्कवरी की थी। इनका जब उस टाइम की जो कैलकुलेशन थी उनको इन्होंने एक तरह से स्मॉल वे में, मतलब छोटा उसको सिंक्रोनाइज करके लिखने की कोशिश की। तो इन्होंने logarithm के नाम से टर्म दी, अपनी कैलकुलेशन डाली और एक फॉर्मूला दे दिया कि ऐसे ऐसे करना है, ये बेस होता है, ये पावर होती है, एक्सपोनेंट होता है और ये लॉग ले लो। तो उसको मैथमेटिक्स का जो एक लंबी कहानी लिखते हैं उसकी बजाय एक शॉर्ट फॉर्म में लॉग की फॉर्म में लिख दो इसको। फिर एंटी लॉग आएगा नेक्स्ट वीडियो में। तो देखो होता क्या है, डेफिनेशन अगर देखें, the logarithm is the inverse of the exponent function, कि एक्सपोनेंट फंक्शन का इनवर्स होता है। एक्सपोनेंट क्या होता है, मान लो भाई 2 की पावर 4, ये क्या है, ये एक्सपोनेंट जो पावर रेज होती है किसी भी टर्म पे। मान लो ये बेस है तो इसकी 4 पावर है, तो ये तो हमारा एक्सपोनेंट फंक्शन कि इसकी पावर 4 है भाई, 2 क्यूब, 2 का स्क्वायर का स्क्वायर, ये एक्सपोनेंशियल होते हैं ना, कितने एक्सपोनेंट है। तो the logarithm is the inverse of the exponent, कि किसी का इनवर्स है। इनवर्स का मतलब किस तरह से, मान लो सब्सट्रैक्शन आ गया, सब्सट्रैक्शन, इसका इनवर्स क्या होगा, एडिशन, है ना, घटाने का इनवर्स है जमा करना, उल्टा। ऐसे डिवीजन का डिवीजन आ गया तो उसका आ गया मल्टीप्लीकेशन, मल्टीप्लीकेशन। तो ऐसे ये किसका है, लॉग किसका इनवर्स है, एक्सपोनेंट का। आपको याद रखना चाहिए, जो रिलेशन जमा करने और घटाने में, जो रिलेशन सब्सट्रैक्शन और एडिशन में, वही रिलेशन एक्सपोनेंट और logarithm में है। पहली बात को रिलेट करके पढ़ेंगे logarithm को, डायरेक्ट ऐसे पढ़ेंगे जो आपको YouTube पे मिलने वाला है logarithm का, तो आप समझ भी आ जाएगा, हो जाएगा, लेकिन आपके अंदर एक कॉन्फिडेंस नहीं आएगा कहाँ से यार एकदम से कहाँ से आ गया। तो रिलेशन <clears throat> एस्टेब्लिश करेंगे हम, जैसे जमा का घटा के साथ है, जैसे भाग का गुणा के साथ है, वैसे ही logarithm का एक्सपोनेंट के इनवर्स है, मतलब एक्सपोनेंट और logarithm का रिलेशन है। पहली बात हो गई क्लियर। अब इधर आ जाओ एक बार एग्जांपल देखते हैं। <clears throat> जो हमने रिलेशन एस्टेब्लिश किया है, सॉरी, <clears throat> उसको एक बार देखते हैं क्या होता है। एक्सपोनेंट देखो क्या लिखा हुआ है, हाँ वीडियो चल रहा है। Example, exponent means to multiply number of x time. Exponent का क्या मतलब है, किसी भी नंबर को x time उससे मल्टीप्लाई करना। मान लो कहे कि जैसे 2 की पावर 4, इसका मतलब है क्या, 2 को आप 2 से 4 बार मल्टीप्लाई कर रहे हो, यही तो हुआ इसका मतलब। इसको अगर खोल के लिखेंगे तो देखो exponent means to multiply number x times. Exponent clear है। अब वो क्या कह रहा है कि एक्सपोनेंट है वो लॉग का इनवर्स है।
तो अब इनवर्स की फॉर्म में हम इसको लेके जाएंगे। एक्सपोनेंट समझ में आ गया और logarithm और एक्सपोनेंट का रिलेशन समझ में आ गया कैसे है, बिल्कुल इनवर्स है। अब देखो एक्सपोनेंट को अगर देखिए, अगर मान लो कोई 2 की पावर x है, इसका मतलब है 2 जो है, 2 नंबर है, उसको x times 2 से ही मल्टीप्लाई करना हमें, कि 2 multiplied x times by 2 itself, कि 2 को 2 से x time multiply करना है। एग्जाम्पल 2 की पावर 4 16, मतलब x की वैल्यू क्या है, 2 को हमने 4 बार मल्टीप्लाई किया, मान लो ये x है, अगर इस एक्सपोनेंट को हम x मान ले तो x अगर 4 है, कि 2 के केस में अगर एक्सपोनेंट हमारा 4 है तो वैल्यू आएगी 16। अब ये बोल दिया हमने x है कि 2 की पावर x थी और 16 आना चाहिए, तो 2 की पावर जब 4 होगी तब 16 आएगा। जनरल है, यहाँ तक logarithm शुरू ही नहीं हुआ है। और आप देखना जैसे ही खत्म हो जाएगा तब भी आप लगेगा कुछ नया नहीं पड़ा, सब पुरानी चीजों से आपको रिलेट करा देंगे। आ गया। अब देखो इस चीज को हम कैसे लिख सकते हैं log की फॉर्म में, या तो 2 की पावर 4 is equal to 16 लिखो, इसका मतलब x की वैल्यू यहाँ 4 है। अब मान लो log है, कैसे लिख सकते हैं log की फॉर्म में अगर इसको डिनोट करेंगे तो log 2, 2 क्या है बेस, log 2 बेस पे किसका ये रिप्रेजेंटेशन है log 2 16 is equal to 4। देखो इसको आप अपने मन से देखो, हमने बताया कि 2 की पावर 4 16 होता है, ये हो गया एक्सपोनेंट की टर्म में, और log एक्सपोनेंट का इनवर्स होता है। और मैंने कहा कि log की टर्म्स में ऐसे लिखेंगे हम कि इस चीज को log में हम ऐसे लिखेंगे, बस इतना देखो आप। अब इसको खोल के देखो क्या कह रहा हूं मैं कि 2 की पावर 4 16, इसके log की टर्म में लिखेंगे log 2 16 is equal to 4। देखो log 2 कि ये कोई वैल्यू है हमारी 2, इसको हमने जब 4 बार इसी से मल्टीप्लाई किया, देखो 4 बार इसी से मल्टीप्लाई कर किया तो 16 आएगा। तो ये हुई डिनोशन हमारी log की फॉर्म में एक्सपोनेंट की, कि भाई जो नंबर हमारा, जिस नंबर को उसी नंबर से मल्टीप्लाई करेंगे वो तो आएगा नीचे log के पैरों में, log 2 नीचे, जितनी बार मल्टीप्लाई करेंगे वो आएगा सामने रिजल्ट, जितनी बार नंबर ऑफ टाइम्स, और जितना रिजल्ट आएगा मल्टीप्लाई करने के बाद वो आएगा यहाँ उसकी वैल्यू कितने की। समझ में आ गया, log 2 16 is equal to 4। अब देखो इधर आओ, अब इसी टर्म्स को अगर हम वैसे लिखना चाहें एक स्टैंडर्ड नोटेशन की फॉर्म में, तो कैसे लिखोगे स्टैंडर्ड नोटेशन में कि if log a की power x is equal to n, क्या कर रहा है, if log a की power x is equal to n, अगर मान लो log a की पावर x को इकट्ठा लिख लो, ऐसी कोई वैल्यू log a उसकी power x is equal to n है, ठीक है भाई। तो इसका मतलब ये हुआ कि x is log of n, log a की power x is equal to n, इसका मतलब हुआ कि x is log of n, x is log of n to the base a, to the base a। पढ़ोगे कैसे, अगर ऐसा कुछ दिया हुआ है log a की power x is equal to n, तो क्या लिखोगे मन मन में, क्या बोलोगे कि x is log of n, x log of n किस पे, a base पे, x is log of n to the base a। क्या बोलोगे, इधर देखो 16 ए की पावर x, देखो log 2 यहाँ बेस हमारा, इससे कोरिलेट करके देखो एक बार, अगर इनको दोबारा एडजस्ट इस पे फिर आएंगे, दोबारा आएंगे, एक बार इसको समझो। Log a की power x is equal to n means x is log of n to the base a, x is log of n to the base a, इतना याद रखना है। अगर कहीं ऐसा लिखा हुआ आपको दिख रहा है कि log के साथ कुछ ऐसा है कि यहाँ एक न्यूमेरिकल वैल्यू, यहाँ एक न्यूमेरिकल, यहाँ कुछ रिजल्ट, तो उसका मतलब है कि इसका log x is log of, ये किसका है, n is to base a, ये लाइन आपको ले जानी है। वहां पे a है हमारा बेस, ये है हमारा बेस, x है हमारी पावर, जो हमारा एक्सपोनेंट है वो पावर। अब देखो एग्जांपल की तरह अगर log 7 is to 49 है, इसका मतलब क्या हुआ, log 7 is to 49 value कितनी आएगी 2। इसका मतलब है इस 7 को जब हम 2 टाइम्स मल्टीप्लाई करेंगे तो आएगा हमारे पास 49। बताओ log 327 इसका रिजल्ट क्या आएगा, 3 को कितनी बार मल्टीप्लाई करें 3 से कि 27 आएगा, 3। यही तो यहाँ पे था कि log 2 की power 16 is equal to 4। Log 2 को हमने कितनी बार मल्टीप्लाई किया, 4 बार, और आंसर क्या आया 16। यही तो बात थी। तो बच्चों ये था हमारा। अब मान लो इसी को अगर आप दूसरी तरह देखो, अगर आपको आ जाएगी 125 अभी, इसको आप log की टर्म्स में डिनोट करो, 125 को आप log की टर्म में डिनोट करने के लिए आपको आ जाए कहीं से, तो 125 को तोड़ो, किसका किसको किस मल्टीप्लाई करने से 125 आ सकता है। आप ऐसे कर सकते हो 5 इंटू 5 इंटू 5 हो गया, इसको क्या लिख सकते हो 5 की क्यूब। अब ये आ गया आपके पास 5 की क्यूब। अब इसको बोलेंगे कि भाई आप इसको log की टर्म्स में रिप्रेजेंट करो, तो कैसे करोगे, देखो log, अब देखो क्या कह रहा है वो, मींस इस टर्म्स में रिप्रेजेंट करना है, तो इस टर्म्स का मतलब क्या, x is log of n, x is log of n, कि हमने ऐसी टर्म्स देनी है <clears throat> जो n का log हो, तो वो क्या है, x क्या है हमारी 125 हो गई, देखो ये 125 है, किसकी, 5 की, is equal to कितनी बार मल्टीप्लाई किया हमने, 3 बार। Log 5 125 is equal to 3, इसका मतलब है log of 125, log of x, x is log of n, x is मतलब log of 125 of 3 is equal to 5, कि हमने 5 को जब 3 टाइम्स मल्टीप्लाई किया 5 से ये कर रखा तो 125 आंसर आएगा। तो ये एक बार में समझ में नहीं आएगा। देखो बहुत ही वैसा टॉपिक है, बहुत ही कॉन्सेप्चुअल टॉपिक है और बहुत ही नया टॉपिक है। मैंने बेस्ट कोशिश की है आप लोगों के लिए इसको आपकी पुरानी नॉलेज से कोरिलेट करने की, तो आप इसको थोड़ा सा ध्यान से देखिएगा <clears throat> कि क्या हो रहा है। ये स्टैंडर्ड नोटेशन है, हमने एग्जाम्पल दिया ऐसे ऐसे। अब आपको कोई नंबर दे दिया जाए उसको log में रिप्रेजेंट करो तो कर लोगे। मान लो आपको करना आ जाए <clears throat> <coughs> 216 करो भाई लॉग में रिप्रेजेंट, क्या करोगे? 6 into 6 into 6, 6 की पावर क्यूब, कैसे करोगे? लॉग ऑफ 6 कितनी बार मल्टीप्लाई करेंगे आपस में? 3, क्या आंसर आएगा? 216। हो जाएगी लॉग की फॉर्म में रिप्रेजेंटेशन। चलो बहुत अच्छी बात है, तो <clears throat> कर लोगे। बेस क्या होता है और ये सब क्या होता है आपको समझ में आ गया होगा। ये सारी चीजें करके एक बार इसको दोबारा यहाँ तक देखो, फिर आगे पढ़ते हैं। बच्चा पार्टी आगे आ जाओ। देखो ये हमारी स्टैंडर्ड नोटेशन होगी, log a base x power और n इसकी वैल्यू, तो a base होगा, x power होगी, n value होगी। वैल्यू किसी की भी कुछ भी आ सकती है। देखो जनरली हम लॉग को दो तरह से पढ़ते हैं, एक होता है कॉमन लॉग, एक होता है नेचुरल लॉग। कॉमन लॉग होता है जब आपको कहीं भी ये लिखा दिखे log of 10, log of 50, इसको बोलते हैं कॉमन लॉग। इसका मतलब होता है उसका बेस अंडरस्टूड 10 है, अगर यहाँ पे कुछ नहीं लिखा मतलब 10 बेस टू 10। अगर कहीं आपको ये दिखे कहीं भी log 10, log 50, log 27, log 2.4, उसका मतलब है कि यहाँ पे उसका बेस 10 है। जहां पे बेस स्पेसिफाइड नहीं होगा और लॉग होगा तो इसका मतलब लॉग 10 है। पहला जो लॉग होता है, दो तरह के लॉग पढ़ते हैं हम जनरली। कॉमन लॉग जब बेस 10 होगा उसके लिए सीधा लॉग रिप्रेजेंट करते हैं, 10 को दिखाना चाहे तो दिखा दे, अदरवाइज नहीं भी दिखाए। दूसरा होता है नेचुरल लॉग। नेचुरल लॉग के लिए बेस होता है ई, मतलब आपको ln की टर्म्स में मिलेगा या लॉग ई, ये ऐसे मिलेगा। या तो आपको दो तरह से चीजें मिलेगी, या तो लॉग 10 होगा, अगर आपको कहीं भी ये लिखा हुआ है लॉग 27 तो इसका मतलब अंडरस्टूड है कि लॉग 10 पे है ये, अगर यहाँ पे कुछ नहीं दिया बेस तो ये एक तो होता है हमारा कॉमन लॉग इस तरह से। दूसरा अगर आपको ये चीज मिले log e is to power 27, तो इसका मतलब होता है ये इसका बेस चेंज हो गया ई, अब ये नेचुरल लॉग में चल गया, इसको हम लिख सकते हैं ln 27। ln 27 का मतलब log e to power 27। तो दो तरह के लॉग पढ़ेंगे, कॉमन लॉग और नेचुरल लॉग। ई की वैल्यू होती है 2.7173, कुछ भी हो सकती है, 2.7 होती है। उसके बाद आगे पॉइंट्स में किसी बुक में 71 72 चेंज करते रहते हैं, तो आपको ये याद रख लेना है बस इतना सा कि दो तरह के लॉग है। कॉमन लॉग उसके लिए आपको सीधा लॉग मिलेगा, या तो लॉग कॉमन लॉग का मतलब लॉग 10 बेस पे, और नेचुरल लॉग का मतलब लॉग ई बेस पे। हो गया क्लियर? तो देखो ये हमारा स्टैंडर्ड है, दो तरह से हम लॉग पढ़ते हैं। अब कुछ एक लॉग फॉर्मूला होते हैं कि लॉग को हम कैसे फॉर्मूलाज उनको कैसे सोल्व करते हैं। अगर लॉग आ जाए, मान लो कहीं आपको मिल जाए लॉग के अंदर कुछ मिले कि बाहर लॉग का ऑपरेशन लग रहा है और आ जाए m cross n, बताओ कैसे सोल्व करोगे इसको लॉग m cross n को। तो लॉग m cross n है, इसको हम लिख सकते हैं individually log of m plus log of n। पहला पॉइंट, अगर कहीं भी आपको log m cross n, log के दो क्वांटिटी आपस में मल्टीप्लाई की हुई हो और उस पर लॉग ऑपरेशन लगा हुआ हो ब्रैकेट के बाद, तो हम उसको तोड़ के log of m log of n अलग अलग निकालेंगे और ऐड कर देंगे, तो ये एक ही बात होगी। कर लोगे ना सोल्व? अगर मल्टीप्लीकेशन में कहीं भी लॉग हमारा ऑपरेशन है तो log m plus log n। दूसरा अगर हो हमारे पास log m by log n, तो बताओ अपने आप क्या आएगा, तो यहाँ पे माइनस हो जाएगा, log m minus log n, कर लोगे, log m into n log m plus n log m by n log m minus log n। Third हमारा क्या हो सकता है, थर्ड हो सकता है log ऑफ m की पावर n, कि m की कुछ पावर में आ जाए, log ऑफ m की पावर n। देखो यहाँ बेस अलग है, ये log 10 base m to n, इसका मतलब ये बेस, हम log की बात कर रहे हैं, मैंने क्या कहा अगर log है कहीं तो हम मतलब 10 बेस पे बात कर रहे हैं, ये जनरल है। अगर ई बेस होगा मतलब कुछ ना कुछ बेस है यहाँ पे, अब मैंने ई नहीं लिखा है तो मतलब 10 ही माना जाएगा, तो ये फॉर्मूला सभी पे लागू होगा कोई भी बेस हो। अगर log m की पावर n है तो इसका मतलब है n log m की उस पावर को आगे लिया हो और उसके बाद इसको सोल्व कर लो, हम हमारे जो भी log फॉर्मूला होगा उससे हम सोल्व कर लें। तो ये तीन हमारे log के फॉर्मूलाज हैं, दो तरह के हम log पढ़ते हैं, ये स्टैंडर्ड नोटेशन है log की। और देखो एक जो रूल होता है log of 1 at any base होता है 0, याद रख लेना, नोट करके दो तीन पॉइंट लिख लो। पहला पॉइंट है log of 1 at any base is equal to 0, कर लोगे, log of 1 at any base is 0। दूसरा एक और पॉइंट लिखो कि कोई भी log है किसी भी नंबर का उसके खुद के बेस पे वो क्या होगा हमेशा, क्या होगा अभी बताओ, अगर किसी का खुद के बेस पे अगर हम कुछ निकालें तो वो होगा हमेशा 1। कि अगर मान लो आपसे पूछे कोई log 5 5 बेस पे बताओ तो 1 होगा भाई, 5 को एक ही बार मल्टीप्लाई करके 5 ला सकते हैं हम। log 3 बेस पे 3 होगा हमेशा 1, कि 3 को एक ही बार मल्टीप्लाई करके 1 ला सकते हैं हम। या फिर log e 1 कर लोगे, हो जाएगा ना। तो ये हमारे दो तीन रूल्स हैं, ये होते हैं। अब देखो एक दो रूल्स और लिख लो जो इंपॉर्टेंट है, उसके बाद प्रैक्टिस नेक्स्ट वीडियो में करेंगे क्योंकि ये जो वीडियो हमारी ज्यादा लेंथी हो जाएगी। तो लिखो नेक्स्ट रूल्स। हाँ तो बच्चों देखो अब आगे करते हैं, थोड़ा सा दो दो रूल्स हो रहे हैं कि log of infinitely small number is minus infinity. कोई इतना छोटा नंबर इनफाइनाइटली स्मॉल है, बहुत छोटा है, तो उसका जो log होगा, उसकी जो log की होगी वैल्यू वो माइनस इन्फिनिटी आएगी, ठीक है भाई। उसके बाद log of infinitely large number, उसकी वैल्यू आएगी 0, मतलब जो log की वैल्यू जो माइनस इन्फिनिटी से 0 के बीच में वेरी करेगी। We can not calculate log for negative number, negative numbers का हम log नहीं निकाल सकते। अगर आप लोगों को ध्यान से ये वीडियो समझ में आ रहा था इसका आपको आंसर आ जाएगा। अगर आपको आंसर नहीं आया कि ये क्यों नहीं निकाल सकते, तो आप इन चीजों को एक बार फिर से दिमाग लगा के बहुत गहराई से सोचिएगा कि हमारे पास टोटल नंबर कितने और वो कहाँ तक कवर हो रहे हैं। फिर भी आपको समझ में ना आए तो आप कमेंट करके बताना, मैं एक वीडियो और डाल के केवल 3-4 मिनट में इसका आंसर आपको दूंगा। अब देखो सम बेसिक्स log वैल्यूज, अगर log की सारा 10 बेस पे हम पढ़ रहे हैं, देखो हर एक पे 10 बेस पे, मैं बार बार 10 बेस नहीं बोलूंगा। Log of infinity is equal to infinity, ठीक है भाई, log of infinity is equal to क्या आ जाएगा, इन्फिनिटी, कर लोगे।
और log -1, -1 का log क्या आएगा, -1, log 0 0, log 10 1, same base पे 1 होता है। log 1 किसी का भी जो log होता है 1 होगा, वो क्या आएगा 10 बेस पे, बताओ भाई, ये 0 आना चाहिए, गलती से लिख दिया ना कि हमने पढ़ा था ना log of any number, log of 1 at any base 0, 1 का किसी भी बेस पे 0 ही आएगा, ये गलती से लिख दिया था। log यहाँ कुछ भी चेंज कर लो, बेस 1 है तो 0 आएगा। log of minus infinity 0, देखो log of minus infinity 0, log of plus infinity infinity. तो यहाँ से हिंट आपको मिल रहा है कि सारे नंबर यहाँ कवर हो रहे थे, माइनस इन्फिनिटी से प्लस इन्फिनिटी, और जितने भी हैं वो पॉजिटिव नंबर ने कवर कर लिए हैं, नेगेटिव कैसे आएंगे, हो जाएगा log of 0 minus infinity, log of infinity infinity. ये हमने पढ़ लिया, ये कुछ कॉमन वैल्यूज हैं। अब देखो आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट मैं कुछ एक और इनको एलोबरेट करने की कोशिश करूंगा। आपको बोर्ड में जो लॉग लेना होगा उसके लिए आपको एक लॉग टेबल होगी, logarithm की टेबल होती है, उसमें वैल्यू होती है, वो आपको गिवन होती है, प्रोवाइड की जाती है। उसमें से आपको लॉग देखना होता है कि कैसे किसका लॉग ले, उसके एक रूल्स होते हैं, वो लिखवा दूंगा। ये एक इंट्रोडक्शन था लॉग से, आपको इसमें कुछ याद नहीं करना, आपको ये याद होना चाहिए, कुछ एक वैल्यूज याद होनी चाहिए कि 1 का 0 होगा, 10 बेस पे 10 का 1 होगा, माइनस इन्फिनिटी से 0 जाएगा, ये सब चीजें याद है। ये सब आपका कॉन्सेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग है, इसको कुछ याद नहीं करना। लेकिन मैं कहूंगा अगर आप लॉग को हमेशा के लिए सीखना चाहते हैं तो इनके नोट्स बहुत बना ले, एक पेज के नोट्स बनेंगे। मैंने एक पेज पे पूरे नोट्स बनाए थे और उससे आपको पढ़ा रहा हूँ मैं, कभी मैंने जब पढ़ा था। तो बच्चों ये सब लिख लेना, कुछ एक वैल्यूज हम एक बार सोल्व करके देखेंगे, फिर जो नेक्स्ट लेक्चर आएगा उसमें हम लॉग का लेने का तरीका पढ़ेंगे। देखो आपको दिया हुआ है कि log of 10 base पे 3 is equal to 3, तो यहाँ पे एग्जैक्ट वैल्यू क्या होगी, किस न्यूमेरिकल वैल्यू को इन्होंने log की फॉर्म में रिप्रेजेंट किया होगा। देखो 10 को क्या कह रहा है, 10 को 3 टाइम्स मल्टीप्लाई करेंगे किससे, 10 से ही, तो क्या वैल्यू आएगी बताओ। 10 को 3 टाइम्स 3 से ही मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या वैल्यू, 10 को 3 टाइम्स इसी से मल्टीप्लाई करेंगे तो वैल्यू आएगी हमारी 10 क्रॉस 10 क्रॉस 10 1000, है ना। Log 3 at the base 10 is equal to 3, यहाँ पे आ जाएगा, इसकी वैल्यू हो जाएगी 1000, है ना भाई। 10 को 3 बार हमने मल्टीप्लाई किया तो यही आया। चलो आगे देखो, log infinity infinity, log 10 के पावर 2 2। अब देखो -3, अगर -3 यहाँ पे है हमारा तो इसका मतलब क्या है कि 0.001, -3 का मतलब यही तो है 0.001। आपको ये सब वहीं से कोरिलेट करना है, यहाँ से सोल्व करना पूरा। इस बेस पे इसको हमने इतनी बार मल्टीप्लाई किया तो ये आएगा, इसको हमने इतनी बार मल्टीप्लाई किया तो ये आएगा। ये समझना आपको और कुछ नहीं समझना। तो इस वीडियो में आपको बेसिक अगर थोड़ा बहुत लोग समझ में आ गया है तो जब हम log लेना सीखेंगे तो उसमें आपको बिल्कुल भी किसी तरह की दिक्कत नहीं होगी। अगले लेक्चर में हम logarithm निकालना की टेबल की हेल्प से हम कोई भी वैल्यू होगी कि log 2 का वैल्यू निकालो, log 4 की वैल्यू निकालो, तो वो हम आराम से निकाल लेंगे। इसमें आपको याद रखने हैं जो log के तीन फॉर्मूले हैं, वो log की बेसिक बेसिक वैल्यूज, log 1 की क्या होती है, log 0 की क्या होती है, log 10 की क्या होती है, दो तरह के log होते हैं, वो सब आपको देखना है। और ये वीडियो आपको दो बार देखनी है अगर समझ में आना चाहते हो, समझना चाहते हो। थोड़ा सा टॉपिक बाहर से है, आउटडेटेड सा है, बिल्कुल फिजिकल इंटरेक्शन चाहिए था करने का, मैथ्स का टॉपिक है, हम पढ़ा रहे हैं, तो आप भी थोड़े एफर्ट डालिए, थोड़े एफर्ट मैं डालता हूँ। अगली वीडियो में आपको log बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। मैं बहुत सारे एग्जाम्पल आप अपने खुद घर में जितने भी बुक में होंगे log के एग्जाम्पल सारे आप अपने आप सोल्व कर दोगे। आपको ऐसा मैं अगली वीडियो में एग्जाम्पल्स करा दूंगा। चलो बच्चों, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए thank you. हाँ, उम्मीद करता हूँ आप ये लेक्चर जरूर लाइक करेंगे, शेयर करेंगे और सब्सक्राइब जरूर कराएंगे अपने सभी यार दोस्तों से। ये आपके लिए 11, 12th, IIT JEE, NEET, IIT JAM, IIT GATE, हर तरह के एग्जाम में लोग को पूछा जाता है। आप अगर जैसे जैसे एजुकेशन में आगे बढ़ोगे।